टेलिविजन पर देखिये पहली बार अन्दे आशिक को अभी तक आपने सुना होगा इश्क अंधा होता है अब देखिये पहली बार इश्क में हुए अन्दे आशिक अपनी महबुबा को पाने के लिए चड़ा है टावर पर रात दो बजे चड़ा आशिक को प्यार का भूद नाम नहीं पता पर परवान चड़ी महबब एक तरफा प्यार की गिरफ्त में है ये दिवाना दिवाने को टावर से उतारने में लगी मा और पुलिस बड़ी मिन्नतों के बाद माना ये दिवाना जी हाँ आप भी चौप गए ना कि आखिर मामला क्या है और ये कौन है जो टावर पर चड़ा हुआ है दरसल मामला है सिंगरॉली स्थित एंसी एल में खड़िया परियोजना के सीचपी का जहां पर एक आशिक अपने प्रेमिका को पाने के लिए सीचपी टावर पर चड़ गया और बार-बार धमकी देने लगा कि मेरी प्रेमिका को मेरे पास ले आओ जानकारी के बाद पुलेस और मा को आठ घंटे लग गए आशिक को नीचो उतारने में गौर तलब है कि आपने अभी तक राजे महिवाल और कई पुराने आशिकों के किस्से सुने होंगे लेकिन आज उनसे टक्कर लेने आ गया है मद्धिपदेश के सिंग्रोली जिले के NCL स्थित खड़िया प्रोजेक्ट में रहने वाला लेटेस्ट प्रेमी मिस्टर संजय जो अपनी प्रेमीका का नाम भी नहीं जानता पर उससे बेपना मुहपत करता है इंतहां तो तब हो गई जब एक तरफा प्यार में पड़े संजय को लगा की उसकी प्रेमीका ने उसे धोका दे दिया है और उसे वो छोड़ कर चली गई है फिर क्या था इस जुनूनी आशिक ने रात के सननाटे में अपनी प्रेमीका की याद में आहें भरते हुए मौत को ही अपने लगाने की प्लानिंग कर ली और रात दो बजे चड़ बेठा तीन सो पचास फिट उपर टावर पर और चिलाने लगा कि उसकी प्रेमीका को लेकर आओ नहीं तो वो आत्म हत्या कर लेगा यह पूरा ड्रामा चलता रहा दिन की बारा बजे तक फिलाल पुलीस एवं सिकुरेटी की मदद से प्रेमी संजे को नीचे उतारा गया और अब पुलीस उसे पकड़ कर पूश्टाच कर रही है वहीं प्रेमी संजे का कहना है कि वह लड़की से प्यार करता है लेकिन लड़की का नाम नहीं जानता है वहीं प्रेमी संजे का कहना है कि वह उस लड़की से प्यार करता है लेकिन उसका नाम नहीं जानता इसके बाद संजय अंत में कहता है कि जब उसे समझ में आया कि एक लड़की चली गई तो क्या होता है दूसरी आ जाएगी तब कहीं जाके प्रेमी संजय उस टावर से नीचे उत्रा अजब गजब है ये प्रेम कहानी जहां एक प्रेमी रात दो बजे अचानक से टावर पर चड़ जाता है और चिलाने लगता है मेरी प्रेमी का मुझे दिलाओ तो सेचपी के उपर क्यों चड़े थे रात में क्यों चड़े थे जांग देने के लिए खबरों में बने रहने के लिए ग्रामिन भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूले